Anuradha Vedic astrology में आप सबका अभिनंदन। आज हम बात करेंगे कि यदि शनि तृतीय भाव में विद्यमान हो तो वो क्या फल देते हैं। लेकिन उससे पहले आप सबका धन्यवाद कि आपने हमारे यूट्यूब और Spotify चैनल्स को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किया और आपने वहाँ अपने कमेंट्स और सजेशंस लिखे। यदि आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से करें और बेल आइकन भी याद से दबाएँ ताकि आपको अपडेट्स निरंतर मिलती रहें। शनि शयने शयने यानी धीरे धीरे चलने वाले ग्रह हैं। शनि ठोक बजाकर काम करते हैं। शनि कर्म कारक हैं और शनि यदि किसी को भी अपने कर्मों के का फल देते हैं तो निश्चित रूप से दीर्घकाल तक उस व्यक्ति पर प्रभाव छोड़ता है। शनि के ये कुछ कारक हैं। अब हम तृतीय भाव के कुछ कारक देख लेते हैं। तृतीय भाव आपकी सोच, सबकॉन्शियस माइंड का भाव है। तृतीय भाव आपके क्रिएटिविटी या सृजन शक्ति का भाव है। आपके छोटे भाई बहनों का भाव है। वो आपके डिटर्मिनेशन यानी कि आप कितने दृढ़ हैं, आपका दृढ़ संकल्प कितना स्ट्रांग है उसके बारे में बताते हैं। और साथ में बंधु बांधवों का भी भाव है, तो आपके अंदर की लीडरशिप क्वालिटीज़ जो हैं वो कैसी हो सकती हैं। अब तृतीय भाव का स्वामी कौन है, वहाँ कौन बैठा है, इससे ये सारी चीज़ें बताते हैं। लेकिन यदि शनि यहाँ विद्यमान हो तो हम क्या बोलेंगे? तो यदि सबसे पहले हम टॉपिक लेते हैं, इस शनि के तृतीय भाव पर बैठने से पहले एक और चीज़ हम देख लें कि कोई भी ग्रह यदि किसी ग्रह के साथ बैठता है, पीएसी, पोजीशन, एस्पेक्ट या कंजंक्शन, यदि कोई भी ग्रह किसी के साथ युति करता है तो वो अपनी छाप छोड़ता ही है। और कोई भी ग्रह यदि किसी को देख रहा होता है, दृष्ट कर रहा होता है, तो वो भी अपना इन्फ्लुएंस देता है। इसी प्रकार यदि शनि कहीं भी बैठे हो लेकिन उनके ऊपर मैलेफिक या benefic influence, malefic influence Rahu का हो गया, मंगल का हो गया, और बेनिफिक इन्फ्लुएंस जो है गुरु का हो गया, शुक्र का हो गया, तो इससे पूरा एनालिसिस बदल जाता है। जो मैं आपको बता रही हूँ उसमें हम नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों इन्फ्लुएंसेस देखेंगे। तो चलिए, जब हम अपने थॉट प्रोसेस की बात करते हैं, शनि धीरे धीरे सोचते हैं 3rd house में बैठ के, और बहुत क्लियरली सोचते हैं, ऐसा सोचते हैं जो दूर लाइफ में दूर दराज तक आपके आ, उसका प्रभाव डालता है। ये पॉजिटिव इन्फ्लुएंस हुआ तो वो व्यक्ति बहुत क्लियर है अपने सोच में, उसको समय लगेगा, वो एक बार में आपको नहीं बोलेगा कि हाँ ठीक है मैं कर लूँगा या मैं देख लूँगा, ये मेरे से हो जाएगा। वो बोलेगा मैं आपको सोच के बताता हूँ, और वो फिर या तो सोचेगी डीप करके या आपको करने का अपना दृढ़ निश्चय संकल्प करने के बाद ही वो व्यक्ति जवाब देंगे। और वो ये भी देखेंगे कि उन्होंने जो डिसीजन लिया है, क्या वो डिसीजन उनको लॉन्ग टर्म बेनिफिट देता है या नहीं। जब तक वो अपने दिमाग में इस पूरी बात को लेकर एकदम क्लियर नहीं हो जाते, वो व्यक्ति यदि इस पर बेनिफिक इन्फ्लुएंस है तो फट करके कोई भी काम नहीं करते हैं। और यदि बेनिफिक इन्फ्लुएंस मैलेफिक इन्फ्लुएंस है तो ऐसी स्थिति में वो काम के लिए हाँ तो कर देंगे, लेकिन अब बाद में वो शायद पीछे हट जाएं, क्योंकि उनमें वो दृढ़ संकल्प शायद नहीं होगी जो शनि वहाँ स्थित हो, और केवल या तो शनि स्थित हो या उस पर बेनिफिक इन्फ्लुएंस हो, तो जो दृढ़ संकल्प व्यक्ति में आता है वो वैसा शायद नहीं होगा। ऐसे लोग जो हैं वो जिनका शनि तृतीय भाव में है, वो एक बार किसी चीज़ को करने की ठान लेते हैं, उनके दिमाग में ये बैठ जाता है कि उनको कुछ करना है, तो वो बहुत स्ट्रांगली उस पर अडेयर करते हैं और वो काम लास्ट तक करके दिखाते हैं। जैसे कि आप लाल बहादुर शास्त्री जी का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, उनका भी तृतीय भाव में, उनका वृश्चिक लग्न का कुंडली बनकर आता है, उनकी कुंडली बनकर आती है, उनके तृतीय भाव में शनि रेट्रोग्रेड होकर विद्यमान है। ऐसी स्थिति में वो जब भी कुछ करने की सोचेंगे, पहले तो बहुत सोच समझ के एक निर्णय लेंगे, बहुत सटीक निर्णय लेने के बाद ही उन्होंने कुछ सोचा और फिर जो जो उन्होंने सोचा उसको उन्होंने अंजाम दिया, उसको उन्होंने लास्ट तक वो काम किया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, और ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत लीडरशिप क्वालिटीज़ भी दिखाते हैं, बहुत रिस्पॉन्सिबल होते हैं अपने लीडरशिप क्वालिटीज़ में। लाल बहादुर शास्त्री जी के लिए भी ऐसा कहा गया है कि बहुत जगह पर उन्होंने अपने कंधों पर वो भार उठाया जो कि उनके सबॉर्डिनेट्स ने गलती करी थी, क्योंकि उनका मानना था कि वो उनके सबॉर्डिनेट्स थे जिनके लिए वो रिस्पॉन्सिबल थे। क्योंकि तृतीय भाव आपके जन समूह, आपके आसपास वाले जो छोटा सा एक सर्कल है उसको भी बता रहा है, आपके बंधु बांधव, आपके क्लोज वंस, तो उनके लिए भी आप रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं। अपने भाई बहनों के लिए आप बहुत स्ट्रांगली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, क्योंकि शनि जहाँ बैठता है वहाँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी वो आपको देता है। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो अपने भाई बहनों के साथ उनसे शायद बहुत क्लोज ना हो, क्योंकि शनि आपको एक डिटैचमेंट देता है, अलूफनेस देता है, लेकिन उनके लिए रिस्पॉन्सिबल होना व्यक्ति को बना देता है। और साथ ही क्योंकि ये द्वितीय भाव, द्वादश भाव है चतुर्थ भाव से, यानी कि प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी के विभाजन को बताता है। तो आप अपनी प्रॉपर्टी किस प्रकार अपने भाई बहनों के साथ विभाजित कर रहे हैं, ये वहाँ बैठा शनि बताएगा कि आप सही ढंग से विभाजित कर रहे हैं, उसका बंटवारा जो हो रहा है वो सही हो रहा है या नहीं, या उसका उसके बंटवारे में प्रॉब्लम है। क्योंकि यदि मैलेफिक इफेक्ट है तो आप वहाँ पर शायद नीयत खोटी भी कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं शनि की तृतीय भाव में क्रिएटिविटी को लेकर, आपकी सृजनात्मक शक्ति को लेकर। आप कुछ बोलते हैं, ऐसे लोग बहुत ज़्यादा आप देखेंगे कि हंसी खुशी में या हंसी मजाक में ऐसे ही कुछ भी फूहड़ बात कर देना, ये सब चीज़ में बिलीव नहीं करते। ये बहुत अपने आप को संयम में रखकर बात करते हैं और जो भी बोलते हैं, क्योंकि इनका सोचने का ढंग बहुत क्लियर है, तो जो भी बोलेंगे सोच समझ के बोलेंगे और वो इम्पैक्टफुल होगा, क्योंकि ये शनि जो है आपके पंचम भाव, आपके नवम भाव, इन दोनों को दृष्ट करता है। तो ये बहुत ऐसी बातें बोलेंगे जो कि लोगों को समझ आए और लोग उसका, उसको फॉलो करें या उसका वो चयन करें, क्योंकि नाइन्थ हाउस जो है वो आपको गुरु की पदवी देता है और उपदेश का भी भाव होता है, तृतीय भाव भी उपदेश का भाव होता है और पंचम भाव भी वक्ता का भाव माना गया है। क्योंकि 3rd house से हम अपनी राइटिंग को भी जोड़ते हैं, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं वो बहुत धीरे-धीरे लिखेंगे, उनकी लिखावट लेकिन बहुत सही होगी, बहुत साफ होगी और वो ऐसे शास्त्रों पे लिखेंगे जहां उनको बहुत गहन अध्ययन करने की आवश्यकता है, क्योंकि शनि आपको डीप सीरियस स्टफ के बारे में बताता है, चाहे आप उसको हिस्ट्री से जोड़ें, चाहे आप उसको रिसर्च से जोड़ें और पुरातन कहानियों से जोड़ें, ये सारी चीज़ें जो हैं, या साइकोलॉजी से जोड़ें, न्याय से जोड़ें, इन सारी चीज़ों पर व्यक्ति बहुत अच्छे से लिख सकता है। ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका जो शनि है वो कौन से भाव में है, तो हम उस पर भी आगे वीडियोस बनाएंगे। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए
बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, उन पर कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।